धन्य हो प्रभू येश्य का नाम धन्य हो जबकि हम अपने गीतों को गाएं येश्य को हम महिमा दें येश्य की प्रशंसा अस्तूती करें मन से, इमांदारी से, दिल की घहराई से हम अपने गीतों को गाएं धन्य हो प्रभू येश्य का नाम येश्वा तच को ही मैं चाहूँ तकल से और ज्यादा चाहूँ येश्वा दज में ही मैं रहूँ पर लवजों से मैं कहने पाऊँ प्यार की आग जल रही है तेरे लिए जल रही है इस दिल को तेरी चाहत है तुछ तेरी हम को महाँबत है इस दिल को तेरी चाहत है तुछ तेरी हम को महाँबत है येश्वा तेरे पास आता हूँ दिल से मैं स्थूती करूँ येश्वा येश्वा तेरे पास आता हूँ तु ही है तु ही है मेरा प्रभू प्यार की आख जल रही है तेरे लिए जल रही है प्यार की आख जल रही है तेरे लिए जल रही है तुझ से ही हमको मुहबबत है इस दिल को तेरी चाहत है तुझ से ही हमको मुहबबत है इस दिल को तेरी चाहत है तुझ से ही हम तुम हागत है इस दिल को तेरी चाहत है चाहत है चाहत है आज की सुबह हम प्रभु येशु की उपस्तिती में आये हैं एक साथ मिलकर हम उसकी जहजेकार करने आये हैं एक साथ मिलकर सामोही ग्रूप से उसकी अरादना और प्रशंसा करने आये है सामोही ग्रूप से येश्यु को आदर और महिमा देने आये है जहाँ पर येश्यु है वहाँ पर आजादी है जो हम कहीं और और किसी और के द्वारा प्राप्त नहीं कर सकते है जहां पर बरमेश्वर की आत्मा है वहां पर वो शांती हम प्राप्त कर सकते हैं जो बे बयान है और जो हमें दुनिया कभी भी नहीं दे सकती है केवल ओ केवल येश्यु ही हमें वो शांती दे सकता है वो आनंद दे सकता है वो चंगाई दे सकता है और कोई दूसरा नहीं है जो ये सब दे सकता है कोई और नाम भी नहीं है इस पृत्वी पर, पृत्वी के नीचे ना स्वर्ग में केवल और सिवाई ये शुमसी का नाम इसलिए भजन लिखने वाला कहता है जब उसके भवन में आओ जब उसके आंगनों में आओ तो फिस्तूती के साथ धन्यवाद के साथ अभारी घृदय से उसके भवन में आओ वजन हमें ये बताती है हमें सिखाती है कि हमें धन्यवाद के साथ प्रवेश करना चाहिए धन्यवाद के साथ क्योंकि उसने हमारे लिए क्या कुछ नहीं किया है क्या कुछ नहीं किया है इसलिए हम आनन के साथ उसके भवन में उसके आंगनों में हमाए आललुया प्यारा लगत है दुलारा लगत है तेरे दर्बार मसी कोने कोने आवे तेरे दर्बार मसी कोने कोने आवे असा हाई लाचार और भी माने दे प्यारा लगत है प्यारा लगत है तेरे दर्बार मसी का का मिलत है तेरे दर्बार मसी का का मिलत है वक्ति ओ शांति आपार रे वह क्यारा लगत है तेरे दर्बार मसी हम सब है आए तेरे दर्बार मसी हम सब है आए तेरे दर्बार मसी हम सब है आए प्यारा लगने, सुलों प्रभुजी हुगारे, प्यारा लगने, शुलों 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 प्रभुजी हुगारे, प्यारा लगने, शुल तुल्यारा लगत है तुल्यारा लगत है इस्युका दर्वार दे मो है तुल्यारा लगत है इस्युका दर्वार दे मो है तुल्यारा लगत है तुल्यार लगत है आजके तेन हमे से कुछ लोगत है प्रबू के मेज में हम شामिल होंगे इस बात को समरण करते हुए कि येशो ने अपनी जान हमारे लिए और आप के लिए कुरूस पर दिया येशो ने अपना रख उस कुरूस पर बहाया येशो ने कलवरी पहाड़ी पर अपने आपको एक बलीदान के रूप में चड़ाया इस बात के लिए तो हम हम खुद इस कीमत को नहीं चुका सकते हैं ना ही इसके बदले हम कुछ उसे दे सकते हैं कम से कम हम उसे धन्यवाद दे सकते हैं अपने दिल की गहराई से कम से कम हम अपने जीवन को उसके हाथों में समर्पित करके हम कह सकते हैं प्रभु येशू ये जो जान इस जीवन में है ये जान आप ही है जो हमें देते हैं आज का नया सवेरा आप ही ने हमें दिखाया है इस बात के लिए हम शुक्रिया कहते हैं इस बात के लिए हम धन्यवाद देते हैं यिशु तेरे कवीमाने से सिंदगी मेरी बन गई यिशु तेरे कवीमाने से सिंदगी मेरी समय एक और बार में गाये जिशु पिरिशु तेरी करिवाने से जिन्दी तेरी बगले ये क्या आपकी गभाही है पिरिशु तेरी जुने से जिन्दी तेरी सब्सक्र गए तूने मुझे हैं बचाया तूने मुझे सहलाया तूने मुझे ने मचलाया तूने मुझे सहलाया मैं तन्यवा दकर्ता रहो तो येस धन्यवार करता नहूंगा तो में धन्यवार करता नहूंगा तो येस धन्यवार करता नहूंगा अपने हाथ को ठाकर गाए अपने हाथ को ठाकर गाए येशु ने ऐसा प्रेम जटाया मुझे को अपना लेटा बनाया येशु ने ऐसा प्रेम जटाया मुझे को अपना लेटा बनाया अपना लगू बहाया, जीवन नया दिलाया अपना लगू बहाया, जीवन नया दिलाया जीवन नया दिलाया दिलाया, जीवन नया दिलाया जीवन नया दिलाया दिलाया, जीवन नया दिलाया बंड़ा, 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 बंड़ मैं जो बापों में ढूबा हुआ था और जो तुझ से दूरुआ था मैं जो बापों में ढूबा हुआ था तुने मुझे है चलाया तुने मुझे है चलाया अपनी राह पर चलाया तुने मुझे है चलाया अपनी राह पर चलाया में दंडिवार दर्टा रहूँगा में दंडिवार दर्टा रहूँगा में दंडिवार दर्टा रहूँगा में दंडिवार दर्टा रहूँगा बन्मीर बन्मीर, बन्मीर, बन्मीर बन्मीर, जनुन हुग करे कि उन्म आड़, बन्मीर, ब dependent है दन्यवाद, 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 क्या आपके हृते हैं एज धनेवाद से उमर रहा है? किया आज के सुबह आप कहो हिरदै में इस बात के लिए धनेवाद है कि पर्मेश्वर पिता ने अपना पुत्र प्रभू एश्व को भेजा? क्या इस बात के लिए आप धनेवादित हैं कि प्रभु येश्यु मसीप पिता की बात को सुनकर स्वर्ग छोड़कर इस पृत्वी पर आया क्या आप इस बात के प्रती धनेवादित हैं कि प्रभु येश्यु इस पृत्वी पर चला वो इधर-उधर चलता फिरता लोगों के लिए भले कारियों को करता रहा क्योंकि पवित्रात्मा का विशेक उसपर रहा और फिर उसके बाद उसने अपने आपको एक बलिदान के रूप में क्रूस पर चड़ने को दे दिया उसने अनुमती दे दी इस बात के लिए कि उसका दे तोड़ा जाए और उसका लहू बहने पाए क्योंकि वचन हमें ये सिखाती है कि उसके कोड़े खाने के द्वारा हम अपनी चंगाई को प्राप्त करते हैं और उसके रक्त के बहाई जाने से हमारे पापों से हमें मुक्ती और छुटकारा प्राप्त होती है ये शुमसी के रक्त में जो सामर्त उन दिनों में था वोई सामर्त आज के दिन भी हमारे लिए और आपके लिए उपलब दे उस रक्त के द्वारा हम अपने पापों से छुटका रहा अपने पाप के श्राब से छुटका रहा और अपने रोगों से चंगाई हम प्राप्त करते हैं हाललूया, हाललूया हाललूया, हाललूया सच में अगर कहा जाए, तुलना की जाए तो हमारे येश्यु के समान कोई भी नहीं है येश्यु जैसा कोई और दूसरा नहीं है येश्यु के समान कोई और दूसरा नहीं है केवला केवल येश्यु मसी केवला केवल येश्यु मसी केवला केवल येश्यु मसी तुम्सा को इना ही तुम्सा कही नहीं अब है पूरा यकीन तुम्सा कही नहीं एक और बारंगी कार करेंगे तुम्सा तुम्सा कोई नहीं तुम्सा कही नहीं अब है पूरा यकीन तुम्सा कोई नहीं अबने हाथ तको ठाकर गाए तुम्सा कही नहीं हुआ है तुम्सा कही नहीं आ तुम्सा कही नहीं तुम्सा कही रिए कि मा अढ मेडिन निया एक उभा कि तक नगिन विया ваш हुष में आङिन बा पिन्रेशनन कि तो सब्सक चिर अउननन कि तोför तुमसा कही नही अब है पुरा यकिन कुरा यकिन वार यकिन्यू। कुरा यकिन यकिन यकिन्यू। यकिन शुमसी ओमैंज तुम स्थाइब इदियू। टानी आसमा कर अको भुक भुट कर पिसथा, है कर वाम कर फिर है मुट भुक भल र 거죠 तो आए एज़ दिली कि अन्हेरो में दुरासनी दुरी मंजे दुनासना दिली कि अन्हेरो में दुछा नपचिका दिली तो आए जन्हेरो में दुरासनी तो पिलींदे। अब झाल जो नहां आजा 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 दुशित आपी चिराः आजदे आजित कि लिली नहां गयर, आजा आचित के छावर Alleluia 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 ईजया नएचे। क ज anthropology साहिए जो न형בालेはचे साहिए लाति इन साहिष और नुदा शाहिए और नवो और न沖 दे मुदा हो भो गिये सिर्च mixed जढ बना ये साथने नग कर दो नगना नगना नगने मेश ज़िए तुम्सा कोई नही तुम्सा कोई नही अब है पुरा यही तुम्सा कोई नही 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 तुम्सा कोई तुम्सा कोई तुम्स तुम सा कोई नहीं तुम सा कोई नहीं आलेलुया इस बात कोंगी कार करें तुम सा कोई नहीं आलेलुया that's wonderful it's so good to be with you this morning the Bible says for where the spirit of the Lord is there is liberty and God is here how many of you believe that God is here आप मेंसे कितने विश्वास करते हैं परमेश्वर यहां है Amen and if you believe that यदि आप ऐसा विश्वास करते हैं then you can expect a miracle you can expect a miracle you can believe God for a miracle आप परमेश्वर पर विश्वास कर सकते हैं का अश्वास करते हैं परमेश्वर के लिए every time we come together in the presence of God God is in the midst of us and every time we realize God is in the midst of us we can expect something to happen to us it's the same with our personal lives you know when you spend time with God we are not in the presence of God because we hope something may happen हम परमेश्वर की उपस्तिती में इसलिए नही है कि सिर्फ हमारे पर पास आशा है कि कुछ हो जाएगा but we stand in faith because something will happen परंतु हम विश्वास में धर्ण खड़े होते हैं कि अवश्य ही प्रभू कुछ करेगा hope is what is before us और आशा उसकी की जाती है faith is what brings hope to reality और विश्वास वो है जो अस आशा को वास्तिविक्ता में तबदील कर देता है so you know we have a hope in us हमारे अंदर एक आशा है we know that God is able to do things हमें मालो में परमेश्वर बहुत कुछ कर सकते हैं but we also have faith परंतु विश्वास भी है faith that what we hope can come to pass और ये विश्वास की जो आशा हम रखते हैं वो हम तक आएगा you know faith needs to become a now faith और जो faith है उसको एक परयाब तो विश्वास में तबदील होना है you know in Mark chapter 10 Marcos उसके दस्वे अभ्याए में Batimeos was a beggar he was blind and probably he heard that Jesus is doing a lot of miracles और शाइद उसने सुना होगा कि बहुत से चिन चमतकार प्रभु ईश्व कर रहे हैं so maybe he had a hope in his heart शाइद उसके हिर्दे में ये सुन के एक आशा जगी होगी oh this Jesus can maybe do something for me too और शाइद ये ईश्व मेरे लिए भी कुछ कर दे isn't that the same with all of us क्या ऐसा ही हम में से सब के साथ तो नहीं we read the Bible Bible पढ़ते हैं we see the power of God in the Bible और परमेशवर की सामर्थ को Bible में पाते हैं we see what God is doing to people in the Bible हम ये भी देखते हैं Bible में परमेशवर दूसरों के साथ क्या कर रहा है and then you know there's a little hope और उसे आशा आती है हमारे अंदर if he can do that for somebody he can do it for me वो यदी दूसरे के लिए कर सकता है तो मेरे लिए भी अवश्य करेगा that is hope ये तो आशा है then one day Jesus came to the city where Barthimaeus was और लेकन एक दिन शुमसी भी उसी शहर में पहुच गए जहां बरतिमाई था now Barthimaeus needed to move from hope to faith he had to believe in his heart that you know God can heal him like he healed somebody else like he has heard people talk about so there is a way in which you and I need to have faith where we believe what God does for somebody can happen to me और इसी प्रकार से हमें एक प्रकार का भरोसा होना चाहिए कि परमेश्वर ने जो दूसरों के लिए किया है वो हम्मे आरे लिए भी करेगा then he began to realize that Jesus was coming और उसके बाद Barthimaeus ने ये जाना कि ईशु मसी उसके तरफ से जा रहे है he became aware of the presence of Jesus वो ईशु मसी की उपस्तती के प्रती जागरुख हो गया he could not see him वो देख तो नहीं सकता था उसको but he knew it because people were talking about it और लेकिन वो जान पाया क्योंकि लोग बातें कर रहे थे it's the same with us हमारे साथ भी ऐसे ही है you know we need to become aware of God's presence in the midst of us और हमें इस बात के प्रती सचेत होना है कि कब परमेश्वर की उपस्तती हमारे मद्ध में है but we don't see it लेकिन हम उसको देख नहीं सकते you know we can't see God standing here और हम परमेश्वर को इस स्थान पर खड़े हुए नहीं देखते but faith is believing faith is believing what God's word says और विश्वास वह है जो परमेश्वर का वचन कहता है उस पर भरोसा रखना and if we believe यदि हम विश्वास करते हैं then something will happen the Bible says in Hebrews 10 and verse 6 I'm sorry Hebrews 11 and verse 6 but without faith it is impossible to please Him विश्वास के बिना उसे प्रसंद करना अन होना है for he who comes to God क्यूंकि जो परमेश्वर के पास आता है must believe that He is और उसको ये विश्वास करना है कि परमेश्वर है and He is a rewarder of those who seek Him और जो उसको खोजते हैं उनको प्रतीफल देता है what is faith? faith is believing that God is विश्वास ये है कि परमेश्वर है we must come to God believing that God is हमें परमेश्वर के पास इस विश्वास से आना है कि वो है and believing that He will give a reward to those who seek Him और ये भी विश्वास रखना है कि जो उसको धिर्दे से खोजते हुए उसके पास आते हैं उनको प्रतीफल देता है just like we don't see in the natural with our natural eyes और जैसे कि हम अपनी इन प्राकृतिक आखों से नहीं देख सकते हैं but we believe in our heart परंतु हुम अपने हिर्दे से विश्वास करते हैं it's the same with Barthimaeus और Barthimaeus के साथ भी ऐसा ही है he could not see Jesus with His eyes but he believed in His heart he knew that Jesus was there so he became desperate what did he do? he began to cry out to God और वो प्रवईश मसी को पुकारने लगा why? क्यों? because his faith in God he turned it into a now faith enough a now faith जो विश्वास उसके अंदर पहले से था उस विश्वास को उसने उस वर्तमान में लेके आगया all of us know Jesus heals all of us know God's presence is here we all have faith in God but now we need to make that faith and now faith और उस ही विश्वास को अभी अपने वर्तमान में लेके आना है I want to see a miracle now I want something to happen in my life now I want my sickness to be healed now मैं चाहता हूँ मेरी बिमारी इसी वक्त ठीक हो जाए now I must experience a breakthrough in my life अभी मुझे अपने जीवन में एक छुटकारा चाहिए I have a problem for a long time बहुत लंबे समय से समस्या है मेरे पास but now it needs to stop लेकिन अब उसको खतम होना है you see there's now faith ये अभी जो विश्वास है this is not dependent on my problem और ये मेरी समस्याओं के ऊपर निर्भर नहीं है but this is dependent on my belief in God लेकिन ये मेरा परमेश्वार के ऊपर जो भरोसा है उस पर निर्भर है बातिमेश was blind for his whole life और बातिमेश पूरे जीवन काल से अपने अंधा था और वो अपने सरु में सोचता था all my life I have not seen पूरा जीवन में नहीं नहीं देखा how can I see now अब कैसे देख सकता हूँ he didn't think like that ऐसा नहीं सोचा you see we sometimes think मैं हम कई बार सोचते हैं the problem I have is for many years और ये समस्या बहुत सालों से है the pain in my body is for many years और ये दर्द मेरे शरीर में सालों से है the problems in my home is for many years और घरेलू समस्या कई सालों से है but how can it happen in immediately पर ये एकदम से कैसे ठीक हो जाएंगी I want to tell you something when Jesus puts his hands on you जब ये श्यू अपना हाथ आप पर रखते हैं immediately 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 something will happen that's why बातिमेस begin to cry out to God Lord, Lord, Lord Jesus और प्रभुईशू, प्रभुईशू और दावुद की संतान have mercy on me why he is beginning to see his miracle he is able to see a miracle in his life when he comes to Jesus और जब वो ईश्यू के पास आ रहा है तो वो अपने आश्यूरे करम को भी देख पा रहा है the Bible says in Probs 29, 18 और बाइबल नीती वचन उन्तिस के अठारा में कहती है without prophetic vision people perish और जहाँ दर्शन की बात नहीं होती वहाँ लोग नाश हो जाते हैं is that the right scripture yeah is it the right scripture yeah yeah pastor it's right okay without prophetic vision people perish जहाँ दर्शन नहीं होता वहाँ लोग नाश हो जाते हैं faith is seeing prophetically what you believe और जो विश्वास है वो भविश्य में देखना है की जो भरोसा आपने रखा है what is faith Hebrews 11 says faith is the substance of things hoped for the evidence of things not seen और विश्वास एबरानी 11 के एक के मताबिक आशा की हुई वस्तूओं का निश्चे और अंदे की वस्तूओं का प्रमान है you know faith is substance meaning you know you can feel it even when it's not there और विश्वास एक वस्तू के समान है ना होने पर भी आप उसको अनुभव कर सकते हैं I want you to capture it this morning और मैं चाहता हूँ कि आप इस बात को आच पकड़ ले what is faith? विश्वास क्या है? faith is seeing and feeling when you don't even have it और विश्वास उस वस्तू को छूना और देखना और महसूस करना है जबकि वो वस्तू अभी आप के पास है भी नहीं you see David had a revelation about it और दाओद के पास परमेश्वार का एक प्रकाशन था he said to God he said Lord you saw me in my unformed state और उसने कहा परमेश्वार तूने मुझे तब देखा जब मेरा अस्तित्व मेरी मा के गर्ब में आया भी नहीं था और उसने कहा परमेश्वार मैं जानता हूँ माता के गर्ब में रचे जाने से पहले ही तूने मुझ पर चित लगाया है आपको ये मालुम होना चाहिए और आपको इस बात पर विश्वास करना है कि आप जब अपनी माता के गर्ब में ही थे तब से ही परमेश्वार ने आपको देख लिया है और जान लिया है और ये भजन एक सोनतालिस और उसकी सोलवी अध्याय में लिखा है और उसने लिखा है और उसने लिखा है Psalms 139 और उसमे लिखा है तेरी आखो ने मेरे बेडॉल तत्व को देखा अलेलुया So it's very important to know the faith is feeling what you believe in और विश्वास वो है उस वस्तू को अनुभव करना जिस पर आप भरोसा रखे हुए हैं let me explain to you one more time एक बार और मैं आपको समझाता हूँ you have a problem आपके पास एक समस्या है you have a situation in your home और घर की कोई ऐसी परिस्टती है you have a sickness in your body now it is real और वो सच में है you can see pain, you can feel pain you know everything is real आप परिशानी देख सकते हैं दर्द को अनुभव कर सकते हैं सब कुछ है but what is faith in God लेकिन परमेश्वर पर विश्वास क्या है faith in God is seeing yourself out of your situation और विश्वास वो है कि विश्वास की आखों से अपने आपको उस परिस्थिती से बहार आते हुए देखना और अबरानी बारा के में लिखा है ईश्व के बारे में उसने उस आनंद के लिए जो उसके सम्मुक रखा था उसकी परवा नहीं की जब ईश्व मसीख की तरफ जा रहा था और उसकी इस शरीर में घाउ थे बूरी तरह से मार पड़े ती और उसको कोड़े मारे पर इश्व क्या देख रहा था जब कि उसके लिए उसके जवारा था उसके वेड़ रहा है उस समये जबकी उसके शरीर पर तालना हो रही है आपके जीवन को कौनसी बात सामर्थ में बनाती है आप जब अपनी चनौती में ही अपनी विजय को देख लेते हैं हालेलुया मर्कोस उसके पाँच्वे अध्याय में और चौतिस्वी आयत में कहते हैं in verse 35 Jesus tells them Jesus tells Jairus Don't be afraid, only believe what is he talking about? when they bring a real report the report is the child is dead और वो खबर ये है कि बच्चा मर गया है it's a real report और सची खबर है in the midst of the report और उसी खबर के बीच में God is telling Jairus और ईशु जाहरा है through this death और इस मृत्ति उसे I want to see your child live और मैं तेरे बेटे को बच्चे को जीवित देखना चाहता हूं He is telling believe विश्वास कर ईशु कहता है और ईशु कहते है इसके द्वारा देखो उसको जीवित देखो क्यों? Because He was already seeing her live क्योंकि ईशु मसी उस बच्चे को जीवित देख रहा है Jesus already saw the child live ईशु मसी ने पहले ही उस बच्चे को जीवित देख लिया और इसलिए ईश्यू ने कहा यह बालक बच्चा भी सो रहा है और जो वास्ते विक्ता में मरा हुआ था वो ईश्यू मसी के लिए जीवित था विश्वास क्या है जब आप पर मेश्वर पर विश्वास करते हैं और जो की दुनिया में मरा हुआ है वो आपके लिए जीवित है आप अपनी बिबारी के बीच में भी अपनी चंगाई को देख लेते हो आप अपनी जय को अपनी चनौती के बीच में देख लेते हो आप उस बुरी खबर के बीच में भी उस अच्छी खबर को सुन लेते हो यही विश्वास है और ये बरती मैं इश्यू के पास आया और मैं इश्यू ने क्या बोला इश्यू ने क्या चाहिए और वो कहा इश्यू मैं देखना चाहता हूँ वो देख रहा है अपने को देखते हुए और इश्यू के पास आते हुए देखने की संभावना को देख रहा है while he is still sick while he is still blind he sees that he can see because he came to Jesus you know what Jesus says to him your faith what you saw the faith that you had what you believed for your own life you saw yourself seeing when you were blind because you converted your hope to faith now you made it enough faith you believe now it will work for you you believe now it will happen to you you believe now I am going to be free Jesus said your faith it has made you whole you believe that it is the same for all of our lives when we come to Jesus we believe we believe hallelujah hallelujah see one of the attributes of the Holy Spirit he is called the helper I want you to know this morning your God wants to help you come on get it into your head Jesus wants to help you whatever be your problem he wants to help you another important thing to understand you see when we meet people when we see people what do we do we say hello to them but we look at their background always when we see people we see their past oh this sister I know about her this brother I know about him oh that brother he used to be like that we always see the past but do you know something when Jesus sees you he only sees your present and your future he never looks at your past why because you don't have a past when you gave your life to Jesus he forgave your sins and he forgot your sins in his computer nothing is there you can search night and day but you cannot find anything hallelujah so when the enemy tells you about your past and you come to God Lord what about my past God will tell you I don't know what you are talking about I don't remember anything about your past but Lord I remember yeah but I have forgotten it forgiven forgotten are you there so what does God do he wants to give you a present and a future the devil is trying to take us into our past when there is no past but you might say today but pastor I have done that in my past life I used to be an angry man I am like that I used to be like that God doesn't know all that he forgave you he forgot everything see Jesus when he comes to you he is concerned about your present and your future the woman caught in adultery they came to Jesus they said to Jesus Lord we caught her in the act when was that that was sometime before she came to Jesus probably one hour before probably two hours before so they brought her to Jesus what did Jesus do he did not talk about her past he was talking about now so what did he do he said to her he said to the people if you don't have sin then you can cast the first stone so everybody left they put their stones down and they left then what did he say he said to her your sins are forgiven you what does it mean whatever you did five minutes before and the rest of your life all is forgiven he never asked her why you did that what you did nothing he said your sins are forgiven that means your past is gone then he said to her go that means you have a new future now in this new future don't fall in sin again don't do the same sins again what was he concerned about her present and her future I want to tell you this morning God is your helper what does he want to do wants to help you today and into your future Romans chapter 3 you know Paul writes about you know he writes about what happens to us when Jesus comes into our life let me just read it to you the bible says in Romans chapter 3 and verse 23 the bible says for all have sinned and fall short of the glory of God verse 24-25 being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus whom God set forth as a propitiation by his blood through faith to demonstrate his righteousness because in his forbearance God had passed over the sins that were previously committed to demonstrate at the present the time at the present time his righteousness that he might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus 24-26 and I'm reading from 24-26 I'm reading in your face but with that from the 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 तरह जाते हैं उसे परमेश्वर ने उसके लहू के कारण एक ऐसा प्राश्चित ठहराया जो विश्वास करने से कार्यकारी होता है कि जो पाप पहले किये गए और जिन पर परमेश्वर ने अपनी सहन शीलता के कारण ध्यान नहीं दिया उनके विश्वास में वे अपनी धार्मिक्ता प्रगट करे वरन इसी समय उसकी धार्मिक्ता प्रगट हो कि जिससे वे आप ही धर्मी तहरे और जो यश्वास करने से उस इसका भी धर्मी ठहराने वाला हो hallelujah okay what does this mean it simply means like this the day we have all sinned and fallen short of the glory of God but when we ask Jesus to come into our life okay this is you know this is my life I walked from here till here and now I receive Jesus as my Lord and Savior and I have been freely justified by the blood that Jesus shed on the cross so Paul is explaining Paul is saying now because of the blood of Jesus the father knows the beginning of your life from the beginning and the end of our life but because I have been justified by the blood of Jesus Paul says what does the father do he passes over all the sins that I have committed everything from my past he has passed over everything he has come to the present and he takes a hold of my life and he takes a hold of my life I have been justified and I have been forgiven and he takes me into the future that he has for me what has the father done he has passed over all my past look at what the bible says in Hebrews Hebrews chapter 8 and the bible says in verse 11 from verse 10 let's just read it Hebrews 8 and verse 10 for this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days says the Lord I will put my law in their mind and write them on their hearts and I will be their God and they shall be my people none of them shall teach his neighbor none his brother saying know the Lord for all shall know me from the least of them to the greatest of them for I will be merciful to their unrighteous and their sins and their lawless deeds I will remember no more and I'm sorry you know verse 13 says in this he says a new covenant he has made the first obsolete okay so read from verse 10 to 13 10 सम मुझे जान लेंगे क्युंकि मैं उनके अधरम के विष्य में दायावन्त हूंगा और उनके पापों को फिर ना इस्मरन करूंगा नई वाचा की इस्थापना से उसने प्रतम वाचा को पुरानी ठहरा दिया और जो वस्तु पुरानी और जीन हो जाती है उसका मिट जाना अनिवारे है hallelujah so what is this new covenant we are under the new covenant in this covenant because of what Jesus did for us he forgives our sins and he forgets our sin now where is this new covenant it's in the blood and we are partaking of the sacraments today 1 Corinthians chapter 11 and verse 25 says Jesus said like this you know Paul reminds what Jesus said and he says in the same manner he also took the cup after supper saying this cup is the new covenant in my blood where is the new covenant the new covenant is inside the blood Jesus had to shed the blood because the new covenant was inside his blood unless there is shedding of blood there is no remission of sin so what does the blood do deletes my past sets me free in the present takes me into a glorious future that's exactly what Jesus did in his ministry he was not bothered about their past he wanted to bring a change in their lives in that moment and give them a future the Holy Spirit this morning is a helper you can be going through any situation but your life is about putting faith in God coming to God whoever came to him something happened to them God did a miracle for them God set them free and gave them a future our life is not just about a miracle our life is about a good future that God wants to give our life is about a good future that God wants to give Bati mayors need not go back to begging the woman who touched the hem of his garment she need not carry the reproach anymore the leper need not go outside the city and live anymore I don't know what your situation is this morning but God knows it we all have hope and we also have faith that God can do it but if you will make that faith a now faith the same God the Bible says the same power that raised Jesus from the dead is at work in us today today right now our sins can be forgiven our sicknesses can be healed our situations can be changed don't look about how powerful your situation is but look at how powerful Jesus is amen if Bati mayors thought about the intensity of his sickness he may not have come to Jesus but he was not bothered he was not even bothered about who was sitting next to him he didn't care about what people will think about him he said my faith is now now I'm going to touch I'm going to go to God the woman said now I'm going to touch the hem of his garment the Bible says when Jesus went into a city they asked him Lord can we touch the hem of your garment he said okay the Bible says whoever touched the hem of his garment got healed whoever doesn't matter what your background is this morning God will do a miracle may you close your eyes for one moment this is a morning of a miracle maybe you just came for another service but I want to tell you you can make this church service this morning your morning for a miracle the first healing in our life is not our physical bodies but it is first to be set free from sin and ungodliness if you are sitting here and you do not know Jesus but you want to give your heart to Jesus let me tell you one moment there is only one way to heaven that is through the Lord Jesus Christ the Bible says he is the way the truth and the life if you come to him he will forgive your sins and he will give you eternal life the Bible says whosoever calls on the name of the Lord shall be saved the Bible says maybe you were a believer but you are backslidden today God is calling you back the Bible says repent and be converted that your sins will be forgiven so that times of refreshing can come in the presence of God if you want to give your heart to Jesus as all our eyes are closed lift your hand only those who want to give your heart to Jesus hallelujah hallelujah you either want to give your heart to Jesus for the first time or you want to recommit your life to Jesus lift your hand those lifted hands would you stand up to your feet just stand up to your feet we are going to pray you are making a commitment to God this morning now I want your God is your God Jesus is your God the Bible says if you call upon the name of the Lord so you call him the way you want to call him right now come on open your mouth and call him he wants to come into your heart you ask him you tell him Jesus come into my life come on now is the time you tell him Jesus change my life you tell him Jesus forgive my sin you ask him to come into your life right now it is your decision those of you standing come on speak to him now God is right next to you he is hearing what you are speaking to him as you ask him he will come he loves you more than anybody else he will change your life your life will never be the same again the Bible says old things will pass away and all things will become new if you have a sickness in your body or you need a situation to change in your life if you need a miracle right now I want you to stand up to your feet we are going to pray for miracles right now if you need God to do something for you maybe it is not a sickness it is a situation in your life then stand up to your feet you know according to the word we have heard this morning now I know that we all have a hope and we also have faith in God we all know Jesus is powerful we all know Jesus can do miracles we have read about it in the Bible we have heard many messages but now the Holy Spirit is here so I want to make your faith a now faith doesn't matter what the sicknesses it can even be cancer it can even be an impossible situation now it's a now faith come on I want you to believe God for it now you speak to the Lord now tell the Lord Lord I want to be healed now I want a miracle now I want bad dreams to stop I want evil things to stop in my life I want sicknesses to leave my body come on it's a now faith now the power of God is in this place now is a moment of miracles in the mighty name of Jesus every sickness and disease come out of God's people come out of God's people out of this place in the name of Jesus every sick body speak healing and I in the name of Jesus in the name of Jesus if you have a sickness in your body put your hand where the sickness is right now let's believe God right now healing will come now healing will come now I declare the pain to leave now in the name of Jesus pain in the hip go now in the name of Jesus pain in the head go now in the name of Jesus oh every sickness I command you to leave now in the name of Jesus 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 this is an atmosphere of healing और ये चंगाई का मौतावर है और ये चपकारे का समय है Step out of your sickness Step out of your sickness In the name of Jesus In the name of Jesus God's mighty presence is here Come on, God is healing people right now God is healing people right now The spiritual working power of Jesus is moving right now Receive the healing right now Receive the healing right now In the name of Jesus In the name of Jesus Now I want you to test Try to do something that you could not do before Come on, come on If you can't move, try to move If you have pain in your hands Lift your hands Check, check right now Check, check right now If you had pain in your back Try to move your back God's healing power is real Come on, try to do something you could not do before Come on, church, now faith Put your faith to action now Put your faith to action now The glory of God is upon this place This is God's house And God is in the house Come on, try to do something you could not do before Hallelujah Hallelujah Praise you, Jesus I want every hand put down Every hand down Has anybody received a miracle? Check, check I know God has healed you Check You received a miracle? Yes If you have been healed If you have been healed Then raise your hand Ask her what happened to her Kya hua tha aapko? Oh, Rabha Sandha Rabha Ramashud Kya hua tha aapko? She had a stomachache It's gone now? That's gone now Sister, what about you? You've been healed Praise God Anybody else? Teeth Pain is gone Hallelujah Anybody else? Okay Hallelujah She can lift her hands now Hallelujah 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 You see Anybody else? You received a healing? Brother She was having a chest pain That's not now It's gone? It's gone Hallelujah What about this This brother here? He was having pain in his toe Left toe That pain is gone That pain has left now Hallelujah Come on I want you to lift your hands There's only one healer His name is Jesus What the people experience here We experience it everyday We can experience him in our homes Remember Jesus is there to help you He is more concerned about you today And into your future Stop looking at your past Look unto Jesus He's the author and finisher of your faith One moment everyone lift your hands And begin to thank God Say thank you Jesus Thank you Jesus Thank you for your word Thank you that we could worship you Thank you for your power Thank you for your healing Thank you for my be para maintains Thank you so much Thank you for your healing Thank you Thank you झाल झाल